एक लड़की बहुत ट्रबल क्रेट करती है तो उसके स्टेफ फादर उसे बहुत ही डेंजरस से कैम में भेज देती है जहाँ पर बहुत सारी इल्लीगल चीज़ चलती है उसी लड़की का बॉइफ्रेंड उस लड़की को ढूंटे हुए उसी कैम पर बहुत चाहता है अब आ किसीदेरी के एक्सप्लेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्र होती है और हम एक लड़के को देखते है जिसका नाम है बेन वो एक शौप में काम करता था उसके शौप में एक लड़का एज जो गयती है तुमने मुझे एक बहुत इख़डिया चीज सेल की थी मुझे त तुम से अकेले में बात करनी है ये लड़की और कोई नहीं तूसकी गर्फरेंट सोफी थी उसे लेकर गई और ये दोनों मेक आउट करते हैं एक पार्टी होने वाली थी यहाँ पर सोफी ने उसे इन्वाइट किया सोफी के गर पर उसके पैरंस ने बहुत सारे लोगों को इ कहती है क्या आपकी है इसे स्टेफ फादर को बहुत जादा गुस्सा आ जाता है तो सब के सामने उसे एडमिट करने के लिए थे कि उसने अभी अभी जूट का था नेकसी में देखते हैं कि सोफी और बेन की पार्टी चल रही थी बेन ने नोटिस किया कि सोफी के आम पर ए यह रीजन होना चाहिए यह दोनों इंटिमेट होने वाले थे तब वहाँ पर कुछ अजीव से लोग पहुझ गए वो जबर्द से सोफी को वहाँ से लेकर जाते हैं बेन सोफी के पैरंस से बुछता है कि यह सब क्या हुआ तो पैरंस ने गहाँ कि सोफी को इस सब की जरू सजा भी दी जा सकती है अगली सुबा जब सोफी को होश आया तो फीजी के एक आइलन पर थी है उसके साथ कुछ और भी लड़के थे जिनने भी स्कैम में भेजा गया था इन सब को जबर्दस्तिक बीच के पास ले जा जाता है सबका आइडेंटिफिकेशन हुआ और उनके पैर में एक डिवाइस लगा दिया गया इस डिवाइस में ट्रैकर था जिससे कोई भी बचकर भाग ना सके यहां सेक्यूरिटी का हेड लोगन था लोगन सबसे कहता है कि कोई भी यहां से बचकर जा नहीं सकता क्योंकि आसपास पुरा पानी है तेरे कर कभी भी किनारे तक तुम नहीं पोच सकते, इन सब को फिर एक सिमेंट के स्क्वेर से बान दिया गया लोगन कहता है कि हम सब को स्ट्रॉंग बनाने वाले हैं जितने जल्दी तुम सीख जा, उतना ही तुमारे लिए अच्छा होगा रात में किनारे पर पानी आने लग गया, यह सब लोग डूबने लग गये थे पूरी रात खुद को बचाने के लिए तड़बते रहते हैं अगली सोबा इस कैम का ओनर नॉर्मन इनके पास है, वो इने वेलकम करता है सोफी कहे थी कि यह किस तरीके का वेलकम है, रात बर हमें तडबना पड़ा था नॉर्मन ने कहा कि जिस तरीके से तुमें फील हुआ, तुम यही चीज अपने पैरेंस को इतने सालों तक फील कराते आ रहे हो वो भी तुमारी वज़े से स्टक थे, इस कैम में तुमें सही तरीके से बिहेव कैसे करना है, यह सारी चीज़े सिखाई जाएगी दूसरे लड़के नॉर्मन को गालिया दिने लग गये थे, एक को इन्होंने बहुत जाद मारा इन सब को एक लड़की से इंट्रोडूस करवाया गया, जिसका नाम था एलन, एलन यहाँ पर पिछले दो साल से थी और अब इस आइलन से ओ जाने वाली थी, क्योंकि अब वो सुधर चुकी थी एलन सब को यहाँ पर सारी चीज़ों को लेकर गाइड करती है, बाकी कैम के सारे स्टोड़न ने ब्लैक शट पहने हुए थे, वो कहती है, यह तुम्हारी स्टेट ऑफ माइंड रिप्रेजेंट करता है जैसे जैसे तुम में सुधार आएगा, उसी तरीके से टीशर का कलर हम चेंज करेंगे पहले यलो होगा, उसके बाद वाइड, और इसके बाद वो घर जा सकते है सोफी जिस कैम में थी, वहाँ पर उसके एक फ्रेंड बनी, जिसका नाम था ट्रीना ये दोनों डिसकस कर रहे थे, कि एलन जब यहाँ पर आई तो उसकी कंडिशन क्या थी एलन ने कहा कि मैं बहुत ही जादा फैट थी, अब यहाँ पर रहने के बाद वो शेप में आ चुकी है और उसका कोई भी मजाग नहीं उड़ाएगा, वो फैट थी तो इस वज़े से टेंशन में खुद को हट करती थी तब उसका माइंड सेट बहुत ही स्टॉंग हो चुका है गर बर बेन ने सोफी की मदर से बात करने की बहुत कोशिश के, वो बार बार उसे कॉल करता था एक दिन फिर सोफी की मदर बेन से मिलने की लाए, बेन ने उसे समझाने की कोशिश के कि सोफी ऐसा कुछ भी डिजर्व नहीं करती बेन बुचता है कि वो कैम कहा है सोफी की मदर ने उसे बता दिया बेन ने कहा कि तुम्हें उसे प्रोटेक करना चाहिए सोफी की मदर को बुरा लगा और वहाँ से चली जाती है बेन ने उस कैम के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन निकल वाई उगर में अजीब तरीके से बिहेव करने लग गया उसने एक ड्रग डिलर से ड्रग्स पाई किये खुद को इंजेक करने लग गया था इससे के पैरलेल में सोफी को यहाँ अज्जेस होने में बहुत ही टाइम लगता है इन दोनों को एक दूसरे की बहुत याद आ रही थी एक दिन कैम में सोफी ने देखा कि इस कैम में एक होल भी बना हुआ है जो लटके कुछ बात मानते नहीं उन्हें इस होल में डाल दिया जाता है यह बहुत ही डेंजरस पनिश्मेंट थी एक दिन सब लोग को एक जगा पर बुलाया गया ट्रिना को सब के बीच में खड़ा किया जाता है नॉर्मन गहता है ट्रिना को यहाँ आयोए तीन वीक हो चुके है अब ट्रिना ने जो भी किया था उसके बारे में उसे कनफेस करना था ट्रिना को सबके सामने बताना गलत लग रहा था तो नॉर्मन ने कुछ बच्चों को चूज किया ये सारे मिलकर ट्रिना को पुश करने लग गए मारने लग गए फाइनली ट्रिना कनवेस कर देती है वो गहती कि मेरे बैरेंस बहुत ही रिलीजेस है मेरा किसे लड़के के साथ होना ये उन्हें अच्छा नहीं लगता तो उनसे बदला लेने के लिए एक रात में बहुत सारे लड़कों के साथ इंटिमेट हुई थी इसी वज़े से उसे स्कैम में डाल दिया गया उसने जो भी किया उसे गलत लगता है और इसके लिए उस शर्मीन दावी थी सब लोग आकर फिर उसे गले लगाते है कहते हैं हम तुम्हें सपोर्ट करेंगे इसके बात हम देखते हैं कि सब लोग को बहुत ही स्टिक टेनिंग दी जाती है फीजिकली मेंटली स्ट्रॉंग होने के लिए सारी जीज़े सिखा ही जा रही थी पैरलल में बेन ने ड्रग डिलर से बहुत सारी ड्रग्स लिये थे इस वज़े से और ड्रग डिलर डारेकली उसके घर पर पहुचाता है बेन को मार कर वहाँ से चला किया इस सारी जीज़े बेन के पैरेंस ने देखी उन्हें सब कुछ पता चल गया था उगसे में बेन को भी उसी कैम में भीजने का डिसाइड करते है कैम में एक रात सब लोग बहुत ही खुश थे सोफी ने पूचा कि ऐसा क्या हुआ रिना उसे बता थी कि आठ चिकन है पर इचिकन बाकी सारे लोग खा जाएंगे उन्हें लास्ट लिये मिलेगा ही नहीं रिना को चिकन बहुत पसंद था तो एक पीस लेकर वो छुप कर खा रही थी ये सारी चीज लोगन देख लेता है वो कहता है कि तुम्हें लगता है कि तुम सबसे स्पेशल हो ये पीस तुम रिजर्व करती हो अगर मैंने इस बात को रिपोर्ट कर दिया तो तुम कभी भी इस कैम से नहीं निकलोगी मैं तो अभी तुम्हें यलो शट दिलवाने के लिए रिकमेंट करने वाला था ट्रीना कहती कि प्लीज ऐसा मत करना लोगन ने कहा कि हम दोनों को एक दूसरे की हेल्प करनी पड़ेगी वो जबर्दस से उसके साथ इंटिमेट हो जाता है ट्रीना भी यहां से जल्दी से निकलने के लिए उसे कुछ भी बोलती नहीं रात में बहुत बड़ा तुफाना है इसमें सब के टेंट टूट चुके थे इसे फिर से बनवाने के लिए सब लोगो काम दिया जाता है ट्रीना को सब का लीडर बना दिया गया था काम करते करते सोफी बहुत ही ज़ादा ठक गई कुछ बुरा करने का चांस दे तो यह हमेशा वही करते है कोई भी अपना दिमाग नहीं लगाते इसी वज़े से सारी यहाँ पर फसे हुए है नेक सिन में हम देखते हैं कि बेन भी अब कैम में आ चुका है उस सोफी को देखता है जिसके हालत बहुत ही खराब थी उसे बहुत ज़ादा बुरा लगा एक दिन सोफी को नॉर्मन ने उसके पास बुला है उसे दूर बिस्क्रिट ओफर करता है सोफी कहती है यह तुमारी ट्रिक क्या है मुझे कुछ अच्छा देखर मेरी थेरेपी करो मैं इस तरीके से तुमारे स्कैम में आने नहीं वाली बाकि सब लोग को लगता होगा तुम बहुत ही लाइफ चेंज करते हो पर मुझे ऐसा नहीं लगता नॉर्मन फिर भी उससे क्वेशन बुचता है उसने का यह तुम्हारे मदर फादर ने तुम्हें यह भीजा क्यों सोफी कहे थी कि मेरे स्टेफ फादर ने मुझे यह भीजा मेरी मदर कभी भी ऐसी बात नहीं करती सोफी को गुसा आ गया और वो यहां से चली जाती है रात में बेन सोफी की पास आकर बैठता है सोफी को उसे देखकर बहुत अच्छा लगा पर एक दूसरी को जान दे है ये किसी को भी पता नहीं चलने दे सकते थे एक सिग्रेट जगा इन्होंने डिसाइड की और वहाँ पर जाकर मिल गए बेन ने सोफी को का क्यों किस तरीके से यहाँ पर पहुच आ है वो गहता है कि अब हम दोनों यहाँ से निकल जाएंगे उसमें बचाने के लिए आया हूँ सब सोकर सोफी के आखों में आसो आके थे अगली दिन बेन की भी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती है उसमें से एक लड़का था जिससे स्विमिंग आती नहीं थी पर फिर भी जबरदस्ती उससे करवाय जाती है वो आज अल्मोस डूमने वारा था नेकसिन में बने थे कि लोगन और ट्रिना की बीच में डील हुई थी इस वज़े से ट्रिना को येलो टीशर्ट मिल जाता है अग सोफी को भी यहां आयो हुए चार वीक सोच चुके थे जो सब के सामने कनफेस करने के लिए उसे बुला जाता है वो कनफेस कर नहीं थी तभी सब को बुला गया और सोफी को बहुत मारते है रोते-रोते फिर सोफी ने सब कुछ कनफेस किया उसने कहा कि मैंने जूट कहा था मेरे स्टेप फादर की पार्टी चल रही थी जिसमें मैंने कहा कि वो मेरे रूम में आकर रोज रात मेरे साथ जबर्दस्ती करते हैं इनसे उन्हें बहुत ही हुमिलेट होना पड़ा था सोफी को बहुत पच्टा आता है कि इस तरीके से जूट बोली आज रात बेन और सोफी यह दोनों फिर से मिले बेन यहाँ से निकलने का प्लान कर रहा था सोफी उसे कहती है कि शायद यह प्लेस मेरे लिए अच्छा है मैंने जूट कहा था और इसके लिए मैं बहुत ही शर्मेंदा हूँ बेन कहता है कि जिस तरीके से लोग हमें ठीट करते है इस तरीके से कोई भी नहीं कर सकता हमें जल्दी से यहाँ से निकल जाना चाहिए निकसिन में सब लोग खेल रहे थे एक लड़का था जो बेन को बहुत ही परिशान कर रहा था वो हर बार उसे मार कर नीचे गिरा देता था बेन ने भी उसे दूर रहने की वार्निंग दिये पर फाइनली बेन ने चिट कर उसके प्राइवेट में जोर से मारा इस कैम के सारे स्टोरेंट को कहा कया था कि आप इस तरीके से लेटर लिखो जैसे आपके बैरेंट्स आपको लेटर लिख रहे हो ये सब लेटर्स नॉर्मन को मिलने के बाद सोफी का लेटर हो पड़ता है सोफी ने लिखा था कि जैसे उसकी मदर ने उसे बहुती स्वीट लेटर लिखा हो पर इसा कुछ भी नहीं था और सारी चीज़े फेक कर रही थी और एब बाद नॉर्मन को पता चल गई नॉर्मन की कलिंग मैरियान उसे कहती है तुमने इस कैम को इसी तरीके से बनाया यहाँ पर कोई भी जूट कह सकता है सिर्फ सर्वाइवल के लिए नॉर्मन की जो भी सब तरीके है यह हमेशा उसे सही लगते है इसमें उसे लगता है कि कुछ भी गलत नहीं हमने मूवी के फस में देखा था कि सब के पैर में ट्रैकर था बें स्लूली स्लूली इस ट्रैकर को किस तरीके से डियक्टिवेट करते इस सारी चीजी सीख लेता है उसने फिर सोफी को लेकर यहां से भागने का प्लान बनाया नॉर्मन जब पैरन्स की कॉनफरेंस लेने के लिए गया हुआ था तो भी उसके ऑफिस में जाकर जल्दी से चुरा लेते है मेरेन भी ऑफिस में थी पर यही पर वो सो गई थी बहुत ही चाला किसी उन्होंने अपना पासपोर्ट यहां से निकाल लिया नॉर्मन की आइलन्ड पर बोट थी जो लेकर यह दोनों बहाँ से चले जाते है एक बहुत ही अच्छे से होटेल में जो बेन ने अल्रेडी बुक कर लिया था अब अगली सुबा है प्लेन से यहां से निकल जाने वाले है वो दोनों बहुत ही खुश थे आज यहां इंटिमेट हो गए अगली सुबा है निकल पाते हैं उससे पहले ही कैम के लोग यहां पर पहुँच गए वो फिर से उन्हें बगड कर कैम में लेकर जाते है नौरमन सब से कहता है कि बेन और सोफी ने जो भी किया इस वचे से सब को भुगदना पड़ेगा तीन मन के लिए आप सब को कोई भी ब्रिक नहीं मिलेगा इनके हां के जो होल्स थे इनमें इन दोनों को डाल दिया गया नेकसिन में हम देखते कि बेन को जो तकलिव देता था उस लड़की का नाम था डैनी डैनी की आप गनफेस करने की बारी आती है उससे पूछा जाता है कि तुमने किया क्या डैनी कहता है कि मेरे स्कूल को में बॉम से उड़ाने की इंटरनेट पर बात कर रहा था ये मेरे पैरेंट्स ने देख लिया और यहां मुझे भेज दिया गया इस सिर्फ एक मिस्टेक थी मैं इंटरनेट पर as a character बात कर रहा था एक्चौल में मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर सकता मैं सिर्फ एक role play कर रहा था वो Norman से कहता है कि तुम भी तो एक role ही play कर रहे हो कि हम सब की तुम care करते हो पर एक्चौल में ऐसा कुछ भी नहीं है Norman को इस पर घुसाया और सब मिलकर डैनी को बहुत मार दया अब एक week बीच चुका था और सोफी और बेन को hole से निकाल लिया जाता है Norman ने बेन से बात की उसने कहा तुम्हारी वज़े से सोफी की जो भी progress हो रही थी ये भी stop हो गे मुझे पहले से तुम्हारे और सोफी के बारे में पता था पर फिर मुझे देखना था कि तुम क्या करोगे वो बेन से कहता है नेक्स flight लेकर तुम यहां से चले जाओगे बेन इस बात से बहुत ही upset हो गया वो सोफी से बात नहीं कर रहा था तो सोफी कहती कि हुआ क्या बेन कहता है मैं यहां से दूर चला जाओ उसके बाद ही तुम यहाँ सही तरीके से इंप्रूव हो सकती हो बेन जाने वाला है सुनकर सोफी को बहुत बुरा लगा नेकसिन में हम देखते हैं कि लोगन आजरात फिर से टिना के पास आया उसके साथ इंटिमेट नहीं होना चाहती थी पर लोगन उसे जबर्दसी करता है इस बात से वो बहुत ज़्यादा डिस्टब हो गई थी वो रो रही थी इस सारी बात सोफी ने देख लिए सोफी कहती है कि मैं किसी को कुछ भी नहीं बताऊंगी प्लीज मुझे बताओ कि तुम्हाए साथ हुआ क्या टिना ने उसे सब बाते बता दिये अगली दिन जब ट्रेनिंग चल रही थी फिर से सब लोग को स्विमिंग करने के लिए कहा कया जैसे कि हम पता है कि बेन को स्विमिंग नहीं आती तो सब के पीछे था सब किनारे पर पहुँच गये बेन नोटिस करता है कि डैनी पानी में डूप रहा है उसने लोगन को बताने की कोशिश की पर लोगन कहता है कि डैनी को खुच स्टगल करना पड़ेगा बेन ने खुच जाकर डैनी को बचाने की कोशिश की पर डैनी मर चुका था लोगन भी डर गया वो बेन से कहता है कि यह सिर्फ एक एक्सिडेंट था हम सब को बताएंगे कि यहाँ से भागने की कोशिश कर रहा था इसी वज़े से उसकी डेथ होगे अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो हमेशा में तुम्हें इससे कैम में रखूंगा यह बात बहुत ही बड़ा इशू लेकर जाएंगे नौर्मन फिल लोगन को सब के सामने लेकर आए वो उसे भी अपने क्राइम को कंफेस करने के लिए कहता है लोगन ने जिनके साथ भी गलत किया था वो सारे मिलकर उसे कंफरंट करते है रिना ने उसे पूछा और कितनी लड़कियों को तुमने मजबूर कि यलोग टी-शेट दिलवानी के लिए बाकी लड़किया सामने आए इस सारे मिलकर लोगन को बहुत मारते है बेंट डैनी की डेट से बहुत जादा गुसा हो गया था वो सबसे कहता है यहाँ पर सब चीज़े गलत चल रही है हम सब को मिलकर इस कैम को डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए सब लोग इसके लिए मानगे हर जगा पर आग लगा देते हैं लोगन मोके का फायदा उठा कर अपनी गाड़ी में यहाँ से भाग रहा था बागते बागते अपनी गाड़ी से उसका कंट्रोल चला जाता है और एक जगा पर जाकर वो टकराक है वहाँ पर और और निकलने के उसने बहुत कुछिश के सब लोग उसे देख रहे थे पर उसे बचाने के लिए कोई भी नहीं आता उसकी जलकर ही डेथ हो जाती है फाइनली बेन और सो भी नॉर्मन के ऑफिस में आया नॉर्मन ने का तुमने आज भूफ कर दिया तुम जैसे बच्चों को कैम की जरूरत है अब हमेशा पैरंस धरते रहेंगे यह काहँ कभी भी बंड नहीं होगा नॉर्मन के पास गन थि उन्हें मारनेस वाला था तक भी बेन 민 ने उस सब को डालता था सबने मिलकर उसे उस होल में डाल दिया यहाँ पर जो भी होता है इसके बारे में उन्होंने पुलिस को बता दिया फाइनली सब लोग इस आईलन से निकल गए थे मुवी के लास्ट में बता जाता है कि 1970 से इस तरीके की अलग-अलग कैम से जिसमें बहुत सारे बच्चों को भेजा जाता है इसमें गवर्मेंट की कोई भी मोनिटरिंग नहीं होती तो अंदर उने कितना भी टॉर्जर किया ज हो चुकी है इसी के साथ ही मुवी एंड हो जाती है नॉर्मन को जो लगता था कि सब को discipline सिखाना चाहिए लाइफ में टब बनाना सिखाना चाहिए उसका मानना सही था पर तरीके बहुत ज़्यादा गलत थे वह इन बच्चों को हेट करने लग गया था इसकी सजा उसे भू कि अाहिए खुछुआब साथ ही झाल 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 झाल